नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूँ राहूल कुमार। पेट्रोल डीजल के बढ़ते दाम अब सरकार के लिए मुसिबत बन गई है। देश में पेट्रोल डीजल और असोई गैस के बढ़ते दाम को देखते वे विपक्षी पाठियां विरोध पर दसन कर रही है। तेल और गैस की कीमतों में बढ़ोतरी ने आम जंता को परिशान कर दिया है। वहीं विपक्षी पाठियां लगाता सरकार को इस मुद्य पर घेर रही है। विरोध की तस्वीर अब सड़क पर भी देखने लगी है। तेल और असोईगेस की बढ़ती कीमतों का विरोध करते वे शिवशेना की युवशाखा यानि युवशेना ने जगा जगा पर नई कीमतों के बैनर लगाये हैं। युवशेना ने ये बैनर बांदरा पैस्टिम में कई पैट्रोल पमपो और सड़क के किनारे पर इस बैनर पर इन बैनरों को लगाया है। बैनर के ऊपर युवशेना ने लिखा है कि क्या यही है अच्छे दिन। सिर्षेना की और से मुंबई के बांदरा इलाके में पोस्टर लगाएंगा हैं जिसमें साल 2015 और साल 2020 के गैस, पेट्रोल और डीजर की केमतों की तूलना की गई है और पूछा गया है कि क्या यही है अच्छे दिन इन पोस्टरों में 2015 में पेट्रोल के दाम 64.60 पैसे बताये गया हैं जबकि 2021 में यह 96.62 पैसे परती लीटर हो गया है हारांकि मुंबई में आज की कीमत 97.60 पैसे परती लीटर हो गया है डीजर के दामों के बदलाओं को भी पोस्टर में दिखाया गया है 2015 में जहां डीजर बावन रुपे एक 11.60 पैसे परती लीटर मिल रहा था वहीं 2021 में यह 88.60 पैसे परती लीटर चला गया है रसुए गयस में इस्तेमाल होने वाले लिपे जी के दामों भी खासा बदलाओं देखरें नों को मिला है अवाच कोनाचा? शीव सेलेचा कौन चले बाइट कौन चले? शीव सेले के वीर चले निशेदासो निशेदासो केंदर सरकार चा निशेदासो मोदी सरकार आए आए जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी जय शिवाजी 2015 में जहां RPG गैसलिंडर की कीमत 572 रुपे 50 पैसे थी वहीं आप बढ़कर ये 791 रुपे हो गई है फिलहाल किन सरकार ने तेल की बढ़ती कीमतों के पीछे कॉंग्रिस पार्टी को जिम्मेदा थरा रहा है जवाब कॉंग्रिस धरक्ष सोनिया गांधी ने ब्रिया गांधी ने प्रधान मंतिर नरेद मोदी को चिठ्थी लिखी है सोनिया गांधी ने अपने पत्र में लिखा है कि मो़े आपस आनुरोद करती हूँ कины है जीडिपी गोता लगा रही है लेकिन केंदर ठीक रा पिछली सरकारों फोड़ने में लगी है इस खबर में इतना ही बाकी खबों के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ